तो बच्चों, हम हमारे फोर्थ चैप्टर भारत में खाद्य सुरक्षा पढ़ रहे थे, जिसमें हमने लास्ट वीडियो में जाना था कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली की हमारे देश में क्या स्थिति है, जिसमें हमने विभिन्न योजनाओं के बारे में जाना था। सबसे पहले तो हमने ये पढ़ा था कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली कब लागू की गई, उसको फिर संशोधित किया गया, फिर लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली आई जिसमें कि निर्धन और गैर निर्धनों के लिए कीमत विभेद नीति अपनाई गई। इसके बाद दो हज़ार में दो स्कीम आई, अंत्योदय अन्न योजना और अन्नपूर्णा योजना। उसके बाद हमने भारतीय सुरक-, खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के बारे में जाना। इन सभी स्कीम का केवल एक ही उद्देश्य था कि भारत में जो निर्धन परिवार हैं, जो गरीब परिवार हैं, उन तक खाद्य पदार्थ उपलब्ध हो सके, वो भी कम कीमत पर, ताकि वो खाद्य सुरक्षित हो पाए, कोई भी व्यक्ति भुखमरी और कुपोषण से ना मरे। आगे बच्चों समझ में? तो अब आगे के लिए हम ये जानेंगे कि खाद्य सुरक्षा के लिए जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली अपनाई तो थी, उसने क्या तो उपलब्धियां हासिल की और क्या उसके लिए चुनौतियां हैं, अर्थात खाद्य के लिए जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है उसमें क्या कमियां हैं जो कि अभी तक भी बनी हुई है। तो आइए पढ़ते हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली की उपलब्धियां और चुनौतियां। सबसे पहले हम जानते हैं कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली की उपलब्धियां क्या है, अर्थात कौन-कौन से अचीवमेंट है जो कि पीडीएस प्रणाली ने पाए हैं। तो बच्चों हम ये जानते हैं कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के द्वारा क्या हुआ है हमारे देश में, जो गरीब लोग हैं उनको बाजार कीमत से कम कीमत पर क्या उपलब्ध हुआ है, अनाज उपलब्ध हुआ है, जिससे क्या हुआ है, उनका पेट भरा है, कुपोषण, अकाल और भुखमरी से होने वाली मौतों की संख्या में भी क्या हुई है, कमी हो पाई है। ठीक है बच्चों, यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली इन वर्षों के दौरान कीमतों को स्थिर बनाने और सामर्थ्य अनुसार कीमतों पर उपभोक्ताओं को खाद्यान्न उपलब्ध कराने की सरकारी नीति में सर्वाधिक प्रभावी सिद्ध हुई है। कि जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, तो जैसे कीमतें स्थिर बनी हुई है, अर्थात कहाँ कहीं पर गेहूं की कीमतें क्या थी, कहीं पर क्या थी, तो इस प्रकार से की-, कीमतों में जो फ्लक्चुएशन है वो तो कम हुआ ही है, साथ में जो उपभोक्ता है वो अपने सामर्थ्य के अनुसार कीमतों पर क्या खरीद पाए हैं, खाद्य खरीद पाए हैं, जिससे कि वो क्या हुआ है, खाद्य सुरक्षित हो पाए हैं। तो यह जो सरकारी नीति है पीडीएस प्रणाली, वो एक प्रभावी और एक कारगर सिद्ध हुई है। ये इसकी उपलब्धियां हो गई। इसके बाद इसने अधिशेष अनाज वाले क्षेत्रों से कमी वाले क्षेत्रों में खाद्य पूर्ति के माध्यम से अकाल और भुखमरी की व्यापकता को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। हमने पढ़ा था कि हमारे भारत देश में क्या है, विविधता पाई जाती है, तो अनाज भी में भी क्या है, विविधता है कि कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जैसे कि पंजाब, हरियाणा, वहाँ पर अनाज बहुत उत्पादित होता है, जबकि कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जैसे कि उड़ीसा और दक्षिणी भारत के जो राज्य हैं उनमें बहुत कम अनाज उत्पादन होता है। तो इसने क्या किया है, जो अधिक अनाज उत्पादन वाले क्षेत्र है वहाँ से अनाज लेकर जो कम अनाज वाले उत्पादन क्षेत्र है वहाँ पर अनाज पहुँचाया है। तो इससे जिन क्षेत्रों में भुखमरी और अकाल से मौतें होती थी वो उनकी संख्या में बहुत कमी आई है। और इसके बाद से ये अकाल, हमने बंगाल के अकाल के बारे में पढ़ा था, उसके बाद से ये अकाल वाली स्थिति है वो एकदम मिट गई है हमारे भारत देश से। ठीक है, न्यूनतम समर्थन कीमत व अधिप्राप्ति ने खाद्यान्नों के उत्पादन वृद्धि में योगदान दिया है तथा किसानों को आय सुरक्षा प्रदान की है। अब इसके अंतर्गत क्या किया गया था, हमने न्यूनतम समर्थन कीमत के बारे में पता बताया था आपको कि किसान है वो क्या करता था, गेहूं का उत्पादन या चावल का उत्पादन या अनाज का उत्पादन जब करता था जब उसे सरकार क्या करती थी, न्यूनतम समर्थन कीमत अनाउंस कर देती थी। बुवाई के वक्त हमने बात की थी ना, तो न्यूनतम समर्थन कीमत से क्या हुआ, जो किसान है जो कि खेती करने चलता था उसे ये नहीं पता कि मेरा भविष्य क्या रहेगा, मेरी अनाज है जो बिकेगा या नहीं बिकेगा, तो न्यूनतम समर्थन कीमत से उसे प्रोत्साहन मिला, उसे आय की सुरक्षा मिली और उसका जीवन स्तर भी सुधर पाया। यही लिखा हुआ है कि खाद्यान्नों के उत्पादन में तो वृद्धि हुई क्योंकि उसको क्या मिला, प्रोत्साहन मिला किसान को उस खाद्यान्न को उत्पादित करने के लिए, क्योंकि उसे पता है कि यदि मेरा मेरा जो माल है, मेरा जो अनाज का उत्पादन है वो बाजार में नहीं बिके तो नहीं बिके, कोई बात नहीं, लेकिन सरकार उसको जरूर से खरीद लेगी, तो उसके आय के स्रोत खुल गए और उसका आय सुरक्षा उसको प्रदान की गई। ठीक है बच्चों, ये थी इसकी उपलब्धियां। अब है सार्वजनिक वितरण प्रणाली की चुनौतियां। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से फ़ायदा तो बहुत हुआ है, गरीब परिवारों तक अनाज पहुंचा है, खाद्य सुरक्षित हुए हैं, अकाल और भुखमरी की प्रॉब्लम सॉल्व हुई है, लेकिन इसके लिए चुनौतियां भी बहुत अधिक हैं। चुनौतियां क्या हैं कि हमने पढ़ा था बफर स्टॉक के बारे में कि सरकार क्या करती है, अधिप्राप्त जो अनाज है उसको इकट्ठा कर लेती है, तो उस इकट्ठे अनाज को मेंटेनेंस के बहुत चार्ज चाहिए कि हमने बताया था ग्रेनरीज में इकट्ठा किया जाता है, वो पड़ा रहता है, सड़ता रहता है, चूहे उसको खाते रहते हैं, तो इस प्रकार से क्या होता है, लॉस तो होता ही है ना गवर्नमेंट का, क्योंकि गवर्नमेंट तो उसकी क्या हुई है, पूरी कीमत चुकाई है, चुकाई नहीं चुकाई है, और लोगों तक वो पूरा तरह से पहुंच नहीं पाता, क्योंकि जरूरी नहीं है कि पीडीएस प्रणाली सब जगह क्या है एक तरह से सफल सिद्ध हुई हो। कुछ क्षेत्र ऐसे भी हैं अभी भी जहां पर लोगों तक अभी भी वो अनाज नहीं पहुंच पाता और वो ग्रेनरीज या गोदामों में पड़ा पड़ा क्या करता रहता है, सड़ता रहता है या उसको चूहे खाते रहते हैं। तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली की अनेक आधारों पर कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ा है। इसकी उपलब्धियां तो हैं लेकिन इसको कई आलोचना का सामना भी करना पड़ा है। अनाजों से भरे गोदामों के बावजूद भूखमरी की घटनाएं हो रही हैं, मतलब गोदाम अनाजों से भरे हुए हैं फिर भी लोग सड़कों पर भीख मांग रहे हैं, भूखे सो रहे हैं। ये कितनी वर्स्ट सिचुएशन है हमारे देश की कि गोदामों में अनाज है लेकिन लोग अभी भी क्या है, भुखमरी के शिकार हो रहे हैं। कहीं अनाज सड़ रहा है तो कहीं क्या कर रहे हैं, चूहे अनाज खा रहे हैं। तो ये स्थिति सार्वजनिक वितरण प्रणाली होने के बावजूद भी है। तो आप ये समझ सकते हैं कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के लिए ये कितनी बड़ी चुनौती है। ठीक है बच्चों, अब आप ये जब ये डायग्राम देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत बफर स्टॉक तो कितना है और कितना हमें बफर स्टॉक चाहिए था।
मतलब कहने का मतलब मैं आपको समझा देना चाहती हूँ कि सरकार क्या करती है, न्यूनतम समर्थन कीमत अनाउंस करती है और किसानों के अनाज ले लेती है। तो वो किसानों के अनाज ले तो लेती है, तो वो स्टॉक तो इतना सारा हो जाता है, उसको सरकार बांटती नहीं है। तो सरकार के पास जो लिमिटेड या मिनिमम स्टॉक होना चाहिए था वो ना होकर स्टॉक बहुत अधिक हो जाता है। उसे ही इस चित्र के द्वारा बताया गया है। ये चित्र आपके बुक में भी मिलेगा, वहाँ से भी आप इसको स्टडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बच्चों बफर नॉन, ये है बफर नॉर्म जो आपकी ब्लू लाइन है, और जो रेड वाली लाइन है वो है एक्चुअल स्टॉक। कहने का मतलब है कि देखो आप देख रहे हो कि बफर नॉर्म तो कम है, अर्थात हमारे भारत के अनुसार ये जो है 214.1 जनवरी में, अप्रैल में 210.4, जुलाई में 411.2 और अक्टूबर में 307.7 क्या होना चाहिए, स्टॉक होना चाहिए। मतलब इतना स्टॉक हमारे पास होना चाहिए। कब? अलग अलग माह में दे रखा है, अलग अलग माह में अलग अलग खाद्यान्न आते हैं, जनवरी में, अप्रैल में, जुलाई में और अक्टूबर में इतना हमारे पास स्टॉक होना चाहिए। लेकिन एक्चुअल सिचुएशन ये है, मैंने आपको बताया ना कि न्यूनतम समर्थन कीमत पर सरकार बहुत सारा खाद्यान्न खरीद लेती है जो कि गोदामों में भरा रहता है, लोगों तक बढ़ता ही नहीं है। तो हम देख पा रहे हैं कि कितना है, तीन सौ सत्तावन पॉइंट अड़सठ जनवरी में, तीन सौ इक्यासी पॉइंट जीरो चार अप्रैल में, छः सौ पचास पॉइंट पाँच तीन जुलाई में और अक्टूबर में है पाँच सौ बयालीस पॉइंट फाइव नाइन। तो कहने का मतलब है कि जितना हमारा बफर नॉर्म है उससे कहीं अधिक सरकार के पास क्या है, स्टॉक। तो इतना स्टॉक होगा तो उसको रखने की लागत भी आएगी, उनके अनुरक्षण लागत भी लगेगी, उसकी परिवहन लागतें भी लगती हैं, साथ में वो पड़ा पड़ा सड़ता रहता है, लोगों तक पहुंचता भी नहीं है। तो ये सिचुएशन हमारे भारत देश के लिए बहुत बुरी स्थिति है। इसके बाद है वर्ष 2014 में गेहूं और चावल का भंडार पैंसठ पॉइंट दो करोड़ टन था, जो कि न्यूनतम बफर प्रतिमान से बहुत अधिक था। ठीक है, 2014 में पैंसठ पॉइंट दो करोड़ था गेहूं और चावल का भंडार, जो कि न्यूनतम जो हमने बफर प्रतिमान जो ले रखा है उससे ये बहुत अधिक था। बफर स्टॉक का उच्च स्तर क्या है, अवांछनीय। मैं आपको यही बात बता रही थी कि बफर स्टॉक का उस का उच्च स्तर इकट्ठा करने से क्या मतलब है जब लोगों के काम ही नहीं आ रहा है। ठीक है, तो वो अवांछनीय है। इससे क्या है, बर्बादी होती है, अनाज की गुणवत्ता में ह्रास के अतिरिक्त उच्च रखरखाव लागत के लिए भी ये जिम्मेदार है। भाई अनाज है, यदि हम इकट्ठा कर लेंगे तो उसकी गुणवत्ता में ह्रास तो होगा ही। एक तो आप गेहूं फ्रेश काम में लो, एक आप दो साल पुराना काम में लो, तो फर्क तो पड़ेगा ही ना उसमें। तो उससे क्या होती है, उसकी गुणवत्ता में तो ह्रास होती है, साथ में उसकी रखरखाव की लागत भी बहुत अधिक आती है। तो इस प्रकार से अधिक से ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक करना सरकार के लिए सही नहीं है। इसके बाद हम ये देख रहे हैं जो ये चार राज्य आपके सामने मैप में दिखा रखे हैं, एक तो है पंजाब, एक हरियाणा, एक आंध्र प्रदेश और एक वेस्ट बंगाल। तो अधिकतर ये जो चार राज्य हैं वो ही क्या करते हैं, न्यूनतम समर्थन कीमत बढ़ाने के लिए सरकार पर दबाव डालते हैं, क्योंकि इन चारों राज्यों में अधिकतर खेती गेहूं, चावल और खाद्यान्न की की जाती है। यहाँ के जो किसान हैं वो चाहते हैं कि उनको अधिक से अधिक आय मिले, इसलिए न्यूनतम समर्थन कीमत बढ़ाते हैं और फिर सरकार को क्या करते हैं, उस कीमत पर बहुत अधिक खाद्यान्नों की सप्लाई करके और खुद बहुत अधिक इनकम वसूल कर लेते हैं। इन जो चारों राज्य हैं वहीं से ही अधिक मात्रा में बफर स्टॉक के लिए खाद्यान्न आता है। मतलब आप देख पा रहे हैं कि ये जो चार राज्य हैं यहीं से बफर स्टॉक के लिए सामान आता है। ठीक है कि वर्धित समर, न्यूनतम समर्थन कीमत पर अनाज की खरीदारी प्रमुख उत्पादक राज्यों जैसे पंजाब, हरियाणा और आंध्र प्रदेश की ओर से डाले गए दबाव का नतीजा है कि जो न्यूनतम समर्थन जो कीमत जो बढ़ती है वो दबाव डाला जाता है इन तीन राज्यों के द्वारा। तीन चार पश्चिमी बंगाल भी इसमें शामिल कर सकते हैं आप। तो पंजाब, हरियाणा और इसके अलावा आंध्र प्रदेश और पश्चिमी बंगाल क्या करते हैं, दबाव डालते हैं ताकि उनके लोगों के, किसानों की आय सुरक्षित हो सके, आय बढ़ सके। ठीक है, तो सरकार क्या करती है, टाइम टाइम पे न्यूनतम समर्थन कीमत बढ़ा देती है। खरीदारी, खरीदारी भी इन्हीं क्षेत्रों से होती है, पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश और कुछ सीमा तक पश्चिम बंगाल में गेहूं व चावल तक ही सीमित है। वैसे होना तो मैंने बताया था खाद्यान्न के तो और भी बहुत क्षेत्र है, लेकिन इन चार राज्यों से ही अधिकतर खरीदारी की जाती है। ठीक है, इसके बाद है न्यूनतम समर्थन कीमतों में वृद्धि ने किसानों को अपनी भूमि पर मोटे अनाजों की खेती समाप्त कर धान व गेहूं उपजाने के लिए प्रेरित किया है। अब हम जानते हैं कि जो राशन की दुकानें हैं, पीडीएस प्रणाली है, इसके अंदर गेहूं और चावल ही बांटे जाते हैं, मोटे अनाज तो बांटे नहीं जाते। तो क्या किया है किसानों ने, न्यूनतम समर्थन कीमत उनको मिल रही है, सरकार उनको सिक्योरिटी दे रही है उनकी फसलों के लिए, तो क्या करते हैं वो गेहूं और चावल ही उगाते हैं, मोटे अनाज उन्होंने उगाना बंद कर दिया है। जबकि हम जानते हैं कि किसानों का मुख्य भोजन क्या होता है, मोटे अनाज। मोटे अनाज तो आप जानते ही ना, जिसके अंदर बाजरा, मक्का, ज्वार, जौ ये आते हैं। ठीक है, तो यही लिखा है कि जबकि मोटे अनाज क्या है, गरीबों का मुख्य भोजन है, न्यूनतम समर्थन कीमत की वजह से जो गरीब लोग हैं, जो किसान लोग हैं, उन्होंने क्या किया है, गेहूं और चावल को उगाना शुरू कर दिया है। धान की खेती की सिंचाई के लिए सघन सिंचाई से पर्यावरण और जल स्तर में भी क्या ये गिरावट आई है। हमने जाना कि गेहूं और चावल की फसल जो किसान है वो बहुत अधिक उगाते हैं, तो जो चावल की खेती करते हैं तो चावल में बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है, क्योंकि उसमें अधिकतर बहुत सघन वाली सिंचाई की जाती है। तो इससे क्या हुआ कि पानी तो आपको पता है बहुत सारा चाहिए, तो पानी का क्या होता है, लॉस होता है। कहने का मतलब ये है कि फसल उग रही हो और वो लोगों तक पहुंच रही तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो इतना ज़्यादा स्टॉक हो रहा है, वो पड़ा रहता है, लोगों तक पहुंचता नहीं है, सड़ता रहता है, तो वो चीज़ों का लॉस है। तो यहाँ सघन सिंचाई करने से क्या हुआ है, जल स्तर में तो क्या ये गिरावट आई है, पर्यावरण में भी गिरावट आई है। मिट्टी का क्या होता है, क्षरण होता ही नहीं होता है, और जो ग्राउंड जो वाटर है वो भी कम होता जा रहा है।
जिससे राज्यों में कृषिगत विकास को बनाए रखने में भी क्या हो गया है, खतरा पैदा हो गया। ये सारी चुनौतियां हो रही है किसकी वजह से, सार्वजनिक वितरण प्रणाली की वजह से। ठीक है, कि इससे क्या हुआ है कि कृषिगत विकास भी नहीं बन पा रहा है इन राज्यों में, जहां पर सघन सिंचाई की वजह से पर्यावरण का नाश हो रहा है, साथ में जल स्तर में भी गिरावट आई है। इसके बाद है न्यूनतम समर्थन कीमतों में वृद्धि की खाद्यान्नों की वसूली अनुरक्षण लागत ने इसे और बढ़ा दिया है। जो ये लागतें हैं, जो न्यूनतम समर्थन कीमत क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, मैंने बताया ना चार राज्यों से दबाव होता है, तो उससे क्या है, जो खाद्यान्नों की जो रक्षण लागत है वो तो बढ़ी है, क्योंकि जो एफसीआई है वो क्या करती है, पर जो, जो भी न्यूनतम समर्थन कीमतों में वृद्धि करती है, किसानों से जो अनाज मंगाती है तो उसमें परिवहन लागतें भी होती है, तो इससे जो इनकी अनुरक्षण लागत है, रख रखाव की लागत है, जो फसल है उनकी, वो बहुत अधिक बढ़ चुकी है। ठीक है, आगे है कि एनएसएसओ की रिपोर्ट यदि हम देखें पाँच सौ अट्ठावन, उसके अनुसार ग्रामीण भारत में प्रति व्यक्ति चावल की खपत कितनी है, दो हज़ार चार पाँच में तो छः पॉइंट अड़तीस किलोग्राम और दो हज़ार ग्यारह बारह में घटकर हो गई है पाँच पॉइंट अट्ठानवे किलोग्राम। तो आप देख पा रहे हैं चावल की खपत क्या हो रही है, जैसे जैसे वर्ष बीतते गए वैसे वैसे प्रति व्यक्ति चावल की खपत क्या हो गई है, कम हो गई है। इसके बाद यदि हम नगरीय भारत में देखें चावल की खपत तो दो हज़ार चार पाँच में चार पॉइंट इकहत्तर, दो हज़ार ग्यारह बारह में चार पॉइंट उनचास किलोग्राम प्रति व्यक्ति हुई है चावल की खपत, पहले नगरीय भारत में और अब ग्रामीण भारत में। पीडीएस चावल की खपत दो हज़ार चार पाँच से दो हज़ार ग्यारह बारह तक ग्रामीण भारत में दुगनी और नगरीय भारत में छियासठ प्रतिशत बढ़ी है। जो प्रति किलोग्राम चावल की खपत है आप देख रहे हैं वो तो क्या हो रही है, कम हो रही है, लेकिन इसकी जो टोटल यदि खपत देखिए यदि ग्रामीण भारत में तो दुगनी हो गई है और नगरीय भारत में कितनी हो गई है, छियासठ प्रतिशत बढ़ी है। आ रहा है बच्चों समझ में? यहाँ पर ये बताना चाह रहा है कि ये जो चावल की खपत है वो तो बढ़ती हुई जा रही है, तो पीडीएस प्रणाली में जो चावल है उसकी आवश्यकता अधिक होनी चाहिए, मतलब चावल का उदाहरण यहाँ पर लिया है उसने। पीडीएस गेहूं की प्रति माह प्रति व्यक्ति खपत दो हज़ार चार पाँच से ग्रामीण और नगरीय भारत में कितनी हो गई है, दोगुनी। समझ पा रहे हैं आप कि जो चावल की खपत है ग्रामीण भारत में दुगनी और नगरीय भारत में छियासठ प्रतिशत बढ़ी है, और जो पीडीएस जो है गेहूं है उसकी प्रति व्यक्ति खपत दो हज़ार चार पाँच से ग्रामीण और नगरीय भारत में दोगुना हो गई है। टोटल जो प्रति व्यक्ति चावल की खपत है वो तो हो रही है कम, लेकिन जो पीडीएस है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है। मतलब सार्वजनिक वितरण प्रणाली द्वारा जो चावल दिया जा रहा है वो उसकी खपत तो क्या हो रही है, बढ़ रही है, उसके द्वारा जो गेहूं दिया जा रहा है उसकी खपत भी बढ़ रही है। पीडीएस डीलर क्या करते हैं, अधिक लाभ कमाने के लिए अनाज को खुले बाजार में बेचते हैं। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? कहने का तात्पर्य है कि पूरे भारत देश में तो चावल और गेहूं की खपत कम हुई है, लेकिन पीडीएस की बढ़ी है। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये क्या करते हैं पीडीएस डीलर इसमें बेईमानी करते हैं। वो क्या करते हैं, जो पीडीएस का, का जो उनके पास गेहूं या चावल जो भी आता है उसको वो खुले बाजार में बेचते हैं और क्या करते हैं, अपना लाभ कमाते हैं। दुकानों में घटिया अनाज बेचते हैं। अभी क्या करते हैं, वो घटिया अनाज तो ले आते हैं, जैसे गवर्नमेंट तो सब तरीके अनाज खरीदती है, वो घटिया अनाज बेचते हैं, तो घटिया अनाज खरीदने बहुत कम लोग उनको बेचते हैं, तो लोग क्या करते हैं, कम कीमत पर गरीब लोग हैं तो वो तो खरीदेंगे, उनको खरीदना ही होगा। तो इस प्रकार से वो क्या करते हैं, अपचार करते हैं, बुरे कार्य करते हैं, लोगों के साथ क्या करते हैं, उन विश्वासघात करते हैं। दुकान कभी कभार खोलते हैं, ऐसे वो अपचार करते हैं। मतलब राशन डीलर है वो भी क्या होते हैं, बेईमान होते हैं, और वो इस तरीके से जो अच्छा गेहूं है जो सरकार के द्वारा दिया जाता है उसको जाके खुले बाजार में बेच देते हैं, जो बेकार घटिया किस्म का है वो गरीबों तक वितरित कर देते हैं। तो इस प्रकार से दुकान भी रोजाना नहीं खोलते, कभी कभार खोलते हैं, तो लोगों को इससे बहुत अधिक परेशानी होती है। तो ये ऐसे अपचार ये लोग करते हैं। राशन की दुकानों में घटिया किस्म का अनाज है वो पड़ा रहता है। हम बता रहे थे ना कि पीडीएस में जो खपत है वो बहुत अधिक है, तो वो क्या करते हैं, वो अनाज पड़ा ही रहता है। राशन की दुकानें इनको बेच दी जाती है तो एफसीआई के गोदामों में इनका स्टॉक जमा हो जाता है। राशन की दुकानों में यदि सामान नहीं वितरित होगा तो क्या होगा, एफसीआई के पास क्या हो जाएगा, इसका स्टॉक जमा हो जाएगा, क्योंकि घटिया किस्म का एपीएल परिवार वाले तो लेने नहीं आएंगे, क्योंकि उनको बाजार कीमत पर ही मिल रहा है, वही वही चीज़ उन्हें बाजार कीमत पर यहाँ पर मिल रही है पीडीएस पे, तो वो कौन सा लेते हैं, वो मार्केट से ही खरीदते हैं। तो इस प्रकार से इनके पास स्टॉक बच जाता है जो कि एफसीआई के गोदामों में पड़ा ही रहता है, जो कि कोई यूज़ नहीं आता, चूहे खा जाते हैं, ख़राब हो जाता है। ठीक है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली में पहले गिरावट आई है क्योंकि पह, पहले प्रत्येक परिवार को समान निम्न कीमत पर सामग्री बेची जाती थी, किंतु तीन भिन्न वाले राशन कार्ड वाली व्यवस्था में निर्धनता रेखा से ऊपर वाले परिवारों को लगभग उतनी कीमतें जितनी खुले बाजार में, इससे राशन की दुकान से खरीदारी को कम प्रोत्साहन प्राप्त हुआ है। तो बच्चों यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि राशन की दुकानों में जो पहले जो खपत हुआ करती थी वो इतनी अब नहीं हो पा रही है। इतना सारा एफसीआई के पास गोदामों में माल बचा रहता है, राशन की दुकानों पर पड़ा पड़ा सड़ता रहता है। ऐसा क्यों हुआ है? क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा था कि लक्ष्य सार्वजनिक वितरण प्रणाली के बाद गरीब और जो गैर निर्धन लोग हैं उन लोगों को अलग अलग कर दिया गया, बीपीएल और एपीएल को अलग कर दिया गया। हमने राशन कार्ड के बारे में भी पढ़ा था, एक तो बीपीएल कार्ड होता है, एक एपीएल कार्ड होता है और एक अंत्योदय कार्ड होता है। तो इसमें क्या होता है, सभी को अलग अलग कीमतों पर क्या उपलब्ध करवाए जाते हैं, गेहूँ, चावल और राशन की सामग्री उपलब्ध करवाई जाती है। तो इसमें क्या होता है, जो गरीब और जो अंत्योदय लोग हैं उनको तो जो रेट मिलती है वो एकदम सही होती है, तो वो उस पर खरीद लेते हैं। जबकि जो एपीएल परिवार वाले हैं उनको इसमें वही रेट अवेलेबल करवाई जाती है, अनुबंधित मात्रा भी उनकी कम कर दी जाती है, जो कि उनको बाजार में भी आराम से मिल जाती है। तो उन्होंने क्या कर दिया है, वो क्यों लेंगे। इस प्रकार जो ये जो राशन कार्ड के लोग हैं वो घटिया सामान भी बेचते हैं, तो वो क्यों घर राशन के कार्ड की, की दुकान से लेंगे, वो क्या करते हैं, उसको बाजार से खरीद लेते हैं। तो यही यहाँ पर लिखा है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली में पहले से क्या ये गिरावट, ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। किसके लिए? सार्वजनिक वितरण प्रणाली के लिए। क्योंकि सरकार ने तो इसको सब लोगों के लिए लागू किया था कि सब तक पहुंच जाना चाहिए, सबको कम कीमत पर अच्छा अनाज मिलना चाहिए, लेकिन उसमें गिरावट आती जा रही है क्योंकि पहले प्रत्येक परिवार को समान कीमत सामग्री पर मिलती थी, अब तीन भिन्न क्या कर दी गई है, कीमतें कर दी गई हैं, तीन भिन्न कार्ड बना दिए गए हैं राशन कार्ड, और इसमें निर्धनता रेखा से ऊपर वाले परिवारों को उतनी ही कीमत लगती है जितनी कि उनको खुले बाजारों में मिलती है। इससे राशन की दुकानें से खरीदारी को क्या मिला है, कम प्रोत्साहन मिला है। तो बच्चों आपको यहाँ पर समझ में आ गया हमने क्या पढ़ा, हमने यहाँ पढ़ा कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली की क्या तो उपलब्धियाँ हैं और सार्वजनिक वितरण प्रणाली की क्या चुनौतियाँ हैं। तो उपलब्धियों में हमने क्या जाना, उपलब्धियों में हमने जाना कि किस प्रकार से जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है वो लोगों के लिए वरदान साबित हुई है। अकाल, भुखमरी आदि की घटनाएं हमारे भारत देश में बहुत कम हो पाई है। लोग कुपोषण के शिकार से भी होने से भी बचे हैं, क्योंकि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के द्वारा बाजार कीमत से बहुत कम कीमत पर निर्धन लोगों तक क्या पहुंचा है, खाद्यान्न पदार्थ पहुंच पाए हैं। लेकिन इस सार्वजनिक वितरण वितरण प्रणाली को बहुत सारी चुनौतियां हैं, इसमें बहुत सारी कमियां हैं जिसको दूर करना अभी भी आवश्यक है। जैसा हमने पढ़ा कि जो न्यूनतम बफर स्टॉक होना चाहिए उससे अधिक स्टॉक एफसीआई के पास और राशन की दुकानों पर होता है, जिससे कि क्या होता है, अनाज पड़ा रहता है, चूहे खाते रहते हैं, गरीब लोग गरीब रहते हैं, भुखमरी के शिकार रहते हैं, लेकिन और गोदामों में पड़ा अनाज खराब रहता होता रहता है। तो ये भी आवश्यक है। इसके अलावा गेहूं और चावल की खेती को ही क्या मिला है, बढ़ावा मिला है। जो आ, मोटे अनाज है जो कि किसानों का मुख्य भोजन है, उसकी खेती बहुत कम हो चुकी है। जो चावल की खेती है उसको सघन सिंचाई की आवश्यकता होती है, जिससे कि जल स्तर में गिरावट आई है, पर्यावरण का नाश हुआ है, जिससे कि जो कृषिगत विकास है वो भारत देश में अच्छे से हो नहीं पा रहा है। न्यूनतम समर्थन कीमत है उसमें बहुत अधिक वृद्धि कर दी जाती है, जिससे कि किसानों की आय की सुरक्षा तो प्रदान होती है, लेकिन सरकार पर अवांछनीय दबाव पड़ता रहता है। तो ये सारी क्या है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली की उपलब्धियां और उसकी चुनौतियां। तो अब हम अगले वीडियो में क्या पढ़ेंगे, अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे सहकारी समितियों ने खाद्य सुरक्षा में क्या भूमिका निभाई है, कौन-कौन सी जो सहकारी समितियां हमारे भारत देश में कार्यरत है विभिन्न राज्यों में, जिसका अध्ययन हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपको क्या करना है, ये जो हमने सारा जो भी चैप्टर पढ़ा है सार्वजनिक वितरण प्रणाली में के, के बारे में, उसकी वर्तमान स्थिति के बारे में और उसकी जो उपलब्धियां और चुनौतियों के बारे में, इन सभी चीज़ों को आपको अपनी कॉपी में नोट करना है, इसको याद रखना है। जो चीज़ समझ में नहीं आती उसको रिवाइंड करना है, दोबारा सुनना है। एक बच्चों ध्यान रखना कि ये जो भी आंकड़े आपको दिए गए हैं उनको भी आपको अच्छे से पढ़ लेना है। ठीक है बच्चों, अब क्या करना है, तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you.